हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में क्राफ्ट टू थ्री वन फाइव। तो फिर से लेके आई हूँ नई वीडियो। तो आज की वीडियो में मैं यूज़ करने वाली हूँ पुरानी bedsheet का। आपके पास पुराने पर्दे हों या आपके पास पुरानी कोई भी साड़ी हो, उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इस तरीके से ये प्लास्टिक वाली जो सीमेंट वाली बोरी होती है वो यूज़ कर सकते हैं। अब इसी से रिलेटेड आपके एक कमेंट का आंसर दे देती हूँ कि कई लोग मुझे पूछ रहे थे कि उनको ये प्लास्टिक वाली बोरी नहीं होती तो वो कहाँ से ले सकते हैं। तो देखिए, ये परचेज़ नहीं करते, ये वेस्ट मटीरियल होता है। तो आप क्या कर सकते हैं, आपकी अगर नियर बाई कोई भी ग्रॉसरी वगैरह की शॉप है, राशन वगैरह की, तो आप उनसे इन्हें ले सकते हैं। उनके पास ये वेस्ट पड़े होते हैं तो उनसे आप मांग सकते हैं। और दूसरा, अगर आपके आसपास कहीं कोरियर वाली शॉप है तो उनसे भी ले सकते हैं। उनके भी पास ऐसे बहुत सारे वेस्ट प्लास्टिक वाले ये थैले होते हैं, तो आप कहीं से भी इसे उनसे ले सकते हैं। या अगर आपके आसपास कहीं कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है तो जो सीमेंट वाली बोरी होती है उसमें भी ये आपको मिलती है, तो आप उस बोरी को अच्छे से धो के सुखा के फिर उन्हें यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने काफ़ी सारी ये इस तरीके से रखी हुई हैं, तो चलिए इन्हीं का मैं यूज़ करने वाली हूँ तो और bedsheet का मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, मैं यूज़ करने वाली हूँ इस तरीके से पुरानी bedsheet का। आपके पास कोई भी पुरानी bedsheet हो और इस तरीके से सीमेंट वाले बैग या प्लास्टिक वाली राइस बोरी। तो सबसे पहले देखिए, मैंने वॉशिंग मशीन है सेमी ऑटोमेटिक, उसके लिए थ्री पीसेस कट किए हैं। तो ये जो नीचे मैंने थोड़ा सा प्लेन कपड़ा लगाया है, ये मेरे पास कपड़ा कम था मैंने इसलिए लगाया है। आप सिंपल एक bedsheet से भी इसे बना सकते हैं। तो अब मैंने देखिए थ्री पीसेस किस हिसाब से कट किए हैं, एक सेंटर के लिए और दो इस तरीके से देखिए साइड्स के लिए। तो ये मैंने थोड़े से नीचे की तरफ से बड़े कट किए हैं ताकि अगर जो भी बड़ा छोटा होगा वो हम बाद में कट कर लेंगे। तो अब देखिए मैंने करना क्या है, इसमें मैं इसे वाटरप्रूफ बनाने वाली हूँ। तो अगर आपकी वॉशिंग मशीन भी बाहर पड़ी रहती है और पानी वगैरह में गीली हो जाती है तो आप इस तरीके से जो प्लास्टिक वाली सीमेंट बोरी होती है या प्लास्टिक वाली राइस बोरी होती है इसके अंदर अटैच कर सकते हैं। तो मेरे पास ये छोटी-छोटी बोरी में से पीसेस कट कर लिए, एक पीस मैंने अटैच कर लिया, फिर इसे नीचे की तरफ करते हुए यहाँ पे एक और पीस अटैच कर लेंगे। तो इस तरीके से जितने भी छोटे-छोटे पीसेस मेरे पास हैं इस तरीके से बोरी के, इसे मैं पूरे पे bedsheets के साथ अटैच कर लूँगी। तो जो मैंने थ्री पीसेस कट किए हैं सबके साथ मैं इसी तरीके से rice bag को अटैच करने वाली हूँ। तो अगर वाटरप्रूफ बनाना चाहते हैं तो देखिए थ्री पीसेस मैंने rice bag के साथ रेडी कर लिए। आप चाहें तो ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक भी लगा सकते हैं इसके साथ। अब बताती हूँ आपको ज्वाइन कैसे करना है। तो यहाँ से देखिए मेरी मशीन आपको थोड़ी सी दिख रही होगी कि नीचे की तरफ स्लोप है। तो पहले तो मैं इसे थोड़ी सी शेप में कट करूँगी, ये देखिए इस तरीके से तिरछा, ताकि ये बिल्कुल परफेक्ट आए। तो अगर आपकी मशीन भी इस तरीके से स्लोप है तो कट करिएगा, नहीं तो इस वाले स्टेप को आप स्किप कर दीजिएगा। तो दोनों पीसीस को देखिए इसी तरीके से मैंने थोड़ा सा तिरछा कट कर लिया है साइड वाले, ताकि इसकी शेप प्रॉपर आ जाए।
तो ये दोनों पीसेस कट हो गए। अब बता देती हूँ जॉइन कैसे करना है इन्हें। तो देखिए सेंटर वाला पीस रखा, मशीन को घुमा लेते हैं और साइड आपको बता देती हूँ कैसे अटैच करनी है। बिल्कुल अच्छे से बिछा लिया बराबर करते हुए। अब ये साइड वाला लिया जो नीचे से ज़्यादा कट किया था, इस तरीके से देखिए यहाँ पे हम अटैच करेंगे। तो यहाँ से हमें लगाना है इसके सेंटर पॉइंट पे निशान और जो पीस हमें यहाँ पे ज्वाइन करना है देखिए इस तरीके से तिरछा, इसके भी सेंटर पॉइंट पे हम निशान लगा लेंगे। सेंटर पॉइंट में निशान लगाने के बाद सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से मिलाना है देखिए इस तरीके से आपको, और हम इसे पिन अप कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हम पूरा इस पर सिलाई लगाएंगे। तो तीन पीसेस रेडी किए, तीनों में rice bag जोड़ा और उसके बाद हमें देखिए इस तरीके से इसे सिंपल अटैच कर लेना है। इसका भी सेंटर पॉइंट ले लेते हैं और सेम वैसे ही हमें ये लेना है, इसके भी सेंटर पॉइंट पे निशान लगाना है और इस तरीके से हम इसे पिनअप कर लेते हैं। तो अब ये जो हमने पिनअप कर लिया है इस पर हम दोनों तरफ सिलाई लगा लेते हैं। तो देखिए दोनों तरफ सिलाई लगा ली तो इस तरीके से हो गया। एक मेन फैब्रिक साइड वाले भी जुड़ गए। अब बस हमें चारों कॉर्नर्स की इसके सिलाई लगानी है तो ये हमारा बॉक्स शेप में कवर बन के रेडी हो जाएगा। देखिए वन टू थ्री और फोर। तो चारों तरफ हमने सिलाई लगा ली। अब यहाँ से आपको नीचे की तरफ से इसे बराबर कर लेना है। तो जितना भी आपका छोटा बड़ा आ रहा है देखिए इस तरीके से नीचे की तरफ से बिल्कुल इसे बराबर करते हुए एक बार देख लीजिए इसकी लेंथ, लेंथ एक्स्ट्रा है तो कट कर लीजिए। और बिल्कुल बराबर करने के बाद नीचे की तरफ से आप इसे फोल्ड कर लीजिए और फोल्ड करते हुए इसके ऊपर चारों तरफ सिलाई लगा लीजिए। तो देखिए चारों तरफ हमने इसकी सिलाई लगा ली और ये हमारा कवर बन के रेडी हो चुका है। तो डाल के दिखा देती हूँ आपको। तो देखिए मैंने वॉशिंग मशीन पे डाल लिया और कितना परफेक्ट, कितना सुंदर हमारा इस तरीके से कवर लग रहा है। वाटरप्रूफ है, अंदर की तरफ मैंने इसके प्लास्टिक वाला rice bag लगाया है। अगर आप इससे भी ज़्यादा वाटरप्रूफ बनाना चाहते हैं तो अंदर जो ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक आता है वो आप इंसर्ट कर सकते हैं। तो देखिए ये हमारा कवर बन के रेडी हो चुका है। तो बनाने में आसान और कितना जल्दी बन के रेडी हो चुका है। तो एक bedsheet चाहिए आपको बस। अगर आपके पास bedsheet नहीं है तो आप पुराना पर्दा यूज़ कर सकते हैं, पुरानी साड़ी यूज़ कर सकते हैं। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन है आपके पास, घर में जो भी अवेलेबल है उससे आप इस कवर को बना सकते हैं। तो I hope आपको ये वाली वीडियो भी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.